Back to my channel Dimple Rani में आपका स्वागत है दोस्तों। देखो आज का नया केस है, ससुर ने पुतहू से शादी कर लिया। समाज में देखो कैसा कैसा लोग हो रहा है कि आज बोलने को तो बहुत कुछ है दोस्तों, पर बोल नहीं सकती। ये गंदा, गंदे लोग जो ये गंदा काम करते हैं, अपना बुढ़ापा को भी नहीं देखते हैं। और वो उस औरत को क्या सूझा था जो एक बूढ़ा और, और व्यक्ति से शादी कर लिया। तो ऐसा समाज में घटना घट रहा है, तो इस समाज में रोकने के लिए आवाज़ उठाएं और आगे आकर इसे जितना हो सके कमेंट में बताइएगा कि इसके लिए क्या करना चाहिए, ऐसा व्यक्ति को क्या सज़ा मिलना चाहिए।
कौन है आपके?
पति हैं।
आपके पति हैं ये?
बबलू भैया।
हाँ बाबू हाँ।
पच्चीस साल की लड़की एक चौवन साल के लड़के से शादी कर ली।
हो गया तो हो गया।
कितना खुलेआम ही बेशरम औरत, कैसे बोला पार लग रहा है इस बेशरम औरत को कि हम इतना बूढ़ा व्यक्ति से शादी करके इसको कोई पश्चाताप नहीं है। ज़्यादा था तो अपने पिताजी से ही शादी ये कर लेती, बेशरम औरत। इसको क्या बोल सकते हैं दोस्तों, बताइए। समझ में ये जो हमारे समाज में है और बच्चों पर इसका क्या असर पड़ेगा। ऐसी ऐसी महिलाओं को तो मार देना चाहिए दोस्तों। ये मैं खुद एक महिला होकर बोल रही हूँ, क्योंकि ये सब देखने से अच्छा है कि मैं मर जाऊँ।
क्या मतलब?
जी हो गया तो हो गया, अब शादी कर लिए तो क्या करें।
अच्छा, प्यार हो गया।
अरे कोई सीटी मार दे चाहे कुछ भी कर दे।
सीटी मार देते हैं आपको?
तो अच्छे हैं, पढ़ाते थे हमें।
आपको पढ़ाते थे ये?
जी।
अच्छा, आप टीचर हैं। आपके कंपेयर में देखा जाए तो ये बच्ची समान है, मतलब आप चौवन साल के हैं, ये पच्चीस साल के हैं, तो तमाम तो लोग आपको गरियाते होंगे, तमाम लोग बोलते होंगे कि अरे नहीं ये तो बुढ़ा पागल हो गया है कि और जो है चौवन साल का खुद है और पच्चीस साल की लड़की से शादी कर लिया है।
नहीं, हमको कोई नहीं कहता।
कोई नहीं बोलता आपको?
कोई नहीं बोलता है।
जो बोलेगा उसको हम लोग छोड़ेंगे।
अभी हमारे साथ आप जिस महिला को स्क्रीन पर देख रहे हैं इनका उम्र 25 साल है और अभी आप जिस पुरुष को देख रहे हैं इनका उम्र चौवन साल है। वो कहते हैं कि प्यार गजब की चीज है, जिसे हो जाए बस हो जाए, यानी इन दोनों में प्यार हो जाता है, उसके बाद ये दोनों लोग आपस में शादी रचा लेते हैं और ये उम्र नहीं देखे। और मजे की बात ये भी है, ये इनके गुरु थे, यानी ये इनकी शिष्या थी, इनसे ट्यूशन पढ़ने जाती थी और बाद में इन दोनों को प्यार हो जाता है और ये लोग आपस में शादी कर लेते हैं। इस शादी की चर्चा बिहार में इस समय खूब वायरल हो रही है। आज हम इनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
जी सुजाता मिश्रा।
सुजाता मिश्रा। और आपका क्या नाम है?
अशोक मिश्र।
कितने साल के हैं आप?
चौवन।
चौवन साल के। आप कितने साल की हैं?
जी मैं पच्चीस साल की हूँ।
पच्चीस साल की। ये कौन है आपके?
पति हैं।
आपके पति हैं ये?
जी।
तो आप 25 साल की हैं और आप चौवन साल के जो है आदमी से आप शादी कर लेती हैं, ये बात तो किसी को हजम नहीं होगा। लोग कहेंगे कि मतलब क्या ऐसा हो गया कि मतलब 25 साल की लड़की एक चौवन साल के लड़के से शादी कर ली।
हो गया तो हो गया।
हो गया तो हो गया मतलब?
जी, हो गया तो हो गया, अब शादी कर लिए तो क्या करें?
अच्छा प्यार हो गया आपको।
जी।
क्या मतलब खूबी आप देख ली कि प्यार हो गया?
बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं।
मतलब दाढ़ी भी पक गया है, बाल भी मतलब सर पे आधा नहीं है, मतलब क्या देख के आप शादी कर ली?
प्यार में दाढ़ी या चाहे बाल थोड़ी देखा जाता है, उम्र थोड़ी देखा जाता है।
अच्छा प्यार में कुछ नहीं देखा जाता है। ये कौन आपको बता दिया कि प्यार में ये सब नहीं देखा जाता?
नहीं, प्यार ऐसा देखिए, भोला बाबा इतना काले थे, पार्वती इतना गोरी थी, काहे भोला बाबा के प्यार करने लगी पार्वती?
हम्म।
वैसे ही हम प्यार करने लगे।
प्यार करने लगी। मतलब कुछ तो आदमी देखता है फिर भी प्यार करते हैं तो एक हम्म।
जी। ये बहुत अच्छे हैं, एकदम अच्छे हैं।
नहीं तो कैसे आप इनको देखते ही कैसे जान गई कि ये अच्छे हैं?
ये अच्छे हैं, पढ़ाते थे हमें।
आपको पढ़ाते थे ये?
जी, अच्छे
मतलब आप आप इनको पढ़ाते थे?
हाँ पढ़ा मतलब पाँच से टेन तक पढ़ाए थे।
क्या पढ़ाते थे आप इनको? पाँच से लेकर दस तक आपको ये पढ़ाए हुए हैं।
जी, जी।
अच्छा आप टीचर हैं। तो ये टीचर हैं और ये इनकी शिष्या है, ये, ये इनको पढ़ाते थे और दोनों में आपस में प्यार हो जाता है। प्यार के बाद ये दोनों लोग आपस में शादी कर लेते हैं और इनकी शादी की चर्चा इस समय खूब वायरल हो रही है। आप लोगों आप लोगों की चर्चा खूब हो रही है। मतलब आ, क्या ऐसा देख ली कि आप अपने जो है टीचर से जो आपको पढ़ा रहा है, जो आपको ज्ञान दे रहा है, जो आपका गुरु है, उसी से शादी कर ली?
बहुत अच्छे हैं, दिल के बहुत साफ़ हैं और ये खुश रखते हैं हमको।
हम्म। नहीं खुश रखते हैं ठीक है, तो हर कोई हर कोई पति अपने पत्नी को खुश रखता है, लेकिन उसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन क्या आप इनमें देख लिए ऐसा?
हर पति और पत्नी में फ़र्क है, क्योंकि पति पत्नी अगर कोई काम करने जाए तो पति बोलता रहता है कि कोई लड़का के साथ अफेयर है या बहुत ऐसे क्लेम देता रहता है, मगर मेरे पति ऐसे कभी नहीं बोले हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा आपके पति शक नहीं करते हैं आप पर?
नहीं, मुझ पे शक नहीं करते हैं।
तो मतलब आपको ऐसा ही पति चाहिए था जो जो शक ना करे।
जी, जी।
मतलब आपके उम्मीदों पर पूरी तरीके से ये खरा उतर रहे हैं, इसलिए आप ना तो जाति देखी, ना तो पात देखी, और ना तो उम्र देखी, ना तो दाढ़ी देखी, ना बाल देखी, ना चेहरा देखी, ना कुछ नहीं देखी, आप जो है इनसे प्यार कर ली और शादी कर ली।
हाँ, हाँ।
कम से कम चलिए ये तो चलिए बच्ची हैं, ये पच्चीस साल की हैं, कम से कम आप तो इतने बड़े हैं, आप बुजुर्ग हैं, आप गुरु हैं, टीचर हैं, लोगों को ज्ञान देते हैं, समाज में ज्ञान का प्रचार प्रसार करते हैं, आप इनमें क्या देख लिए कि आप शादी कर लिए और ललायत हो गए इनके ऊपर?
जी, शादी कर
हम इसको शुरू से बहुत समझाए।
हम्म।
तो ये नहीं बात मानी, कही कि नहीं, आप नहीं कीजिएगा तो हम मर जाएँगे।
हम्म। अच्छा।
यही बात सब बोली। उसके बाद हम सोचे
अच्छा आप तमाम और बच्चों को भी पढ़ा रहे होंगे, वहां पे और भी लड़कियां होंगी, सिर्फ यही आपके ऊपर लाइन मारती थी, यही आपसे प्यार करती थी और कोई नहीं प्यार करता था?
नहीं, और कोई नहीं कोई नहीं।
और कोई प्यार नहीं करता था? अच्छा, बहुत अच्छा पढ़ाते थे क्या ये आपको?
ये बहुत अच्छे हैं, पढ़ाते तो छोड़िए इनका दिल जो है ना बहुत साफ़ है।
अच्छा।
किसी का भी अगर पैसा की ज़रूरत हो तो टीचर ये टीचर हैं, ये पैसा देते थे निकाल के।
हम्म। हम्म।
अगर कोई भी पहले के ज़माना में तो जानते हैं ना पैसा थोड़ा-सा कमी और ये बच्चे को पैसा देते हैं पढ़ाने के लिए।
हम्म। हम्म।
कोई भी अगर कोई इंसान गरीब बोले कि मेरे पास में पैसा नहीं है, तो ये फ्री में पढ़ा देते थे, पैसा नहीं है।
हम्म। अच्छा फ्री में आप पढ़ा देते थे, मतलब कोई बोलता था। और अभी कहाँ तक पढ़ाई लिखाई हुई आपकी?
अभी हम पी जी कर चुके हैं।
अच्छा पीजी कर चुके हैं, किस सब्जेक्ट से किए हैं?
हिस्ट्री।
चलिए इतिहास से ये पीजी कर चुके हैं, यानी पोस्ट ग्रेजुएट जो हैं ये इतिहास से हैं और इतिहास से इनको पढ़ा रहे थे और आपस में इन दोनों को प्यार हो जाता है, फिर उसके बाद ये लोग शादी रचा लेते हैं। अच्छा एक बात बताइए, आप इनको क्या क्या बुलाते हैं?
हम इसको
आप मतलब अभी भी शिष्या ही बुलाते हैं कि आप पत्नी बुलाते हैं, क्या बुलाते हैं घर में?
नहीं हम अभी बाबू बुलाते हैं।
आप इनको बाबू बुलाते हैं?
हम बाबू कहते हैं।
आप इनको क्या बुलाती हैं?
मैं तो बबलू भैया बोलते हैं।
बबलू भैया बोलती हैं, मतलब समझ में नहीं आ रहा है, मतलब
हाँ, मैं रेगुलर से ही इनको भैया बोलते थे।
भैया मतलब प्यार में तो देखिए ये आपके प्यार में आपको बाबू बोल रहे हैं, सोना बोल रहे हैं, मोना बोल रहे हैं।
देखिए हम ये ये मैं ये नहीं सोची कि ये मेरे पति आगे बन जाएँगे, उससे पहले तो हम इनको भैये बोलते थे, राखी उखी कभी ना बांधे उन्हें हैं, क्योंकि ये भाई के दर्जा निभाते थे।
अच्छा सब भैया बोलता था तो आप भी भैया बोलने लगी, लेकिन अब भैया से तो अब सैया हो चुके हैं, अब तो पति हो चुके हैं आपके।
हाँ भैया की तो हम भी इनको ना तो अभी मुझे बोलने का हैबिट हो चुका है, हम वही बोलेंगे जो हमको कितना भी हम कर लेते हैं, ये भी ना सुनते रहते हैं।
हम्म।
जब बोलते हैं बबलू भैया तब बोलते हैं हाँ बोलो ना रे क्या बोलना है।
हम्म।
हाँ वैसे बोलते हैं सुनिए ना तो समझ में ना करते हैं।
आप एक बार बुलाइए जरा इनको।
बबलू भैया।
हाँ बाबू।
ये इनको प्यार से जो है बबलू भैया बुलाती हैं और ये इनको प्यार से बाबू बोलते हैं। मतलब बात तो आप लोगों की जो है प्रेम कहानी बड़ी ही दिलचस्प है और बड़ी ही रोचक है। जो लोग देख रहे होंगे वो उन लोगों को भी हंसी आ रही होगी। एक तो अपने उम्र से दोगुने उम्र, आप दोगुने से अधिक उम्र के व्यक्ति से आप शादी कर लेती हैं, ये आपका पहला हो गया। और आप इन्हें भैया बोल रही हैं, थोड़ा सा अजीब लग रहा है।
हमको अजीब नहीं लग रहा है।
दो चार लोग कहेंगे पागल है लड़की, दो चार लोग कहेंगे पागल है लड़की।
अजब अजब कोई दिक्कत नहीं, अजब की गजब कहानी है।
अजब प्रेम की गजब कहानी, मतलब ये आप, मतलब इससे क्या मैसेज जाएगा आप लोगों का?
जी जी। मैसेज नहीं जा रहा है, हम तो इनको दुलार से बोलते हैं, हम थोड़ी बोलते हैं कि आप, हम तो जितना है सबको बोलते हैं कि अच्छा कीजिए।
दुलार से किसी किसी पति को कोई जो है कोई पत्नी पापा तो नहीं ना बोलने लगेगी?
ऐसा थोड़ी है।
तो फिर तो दुलार से भैया काहे बोल रही हैं आप? प्यार से बाबू बोलिए, सोना बोलिए, आप अपना अपना पतिदेव बोलिए, महादेव बोलिए, तमाम लोग तो इस तरीके का बोलते हैं, तो आप भैया बोलने की क्या जरूरत है, समझ नहीं आ रहा।
मेरा भाषा वही है, बोल चुकी हूँ और बोलती रहूँगी। आपको अच्छा लगे या ना।
अच्छा एक अच्छा अच्छा ठीक है।
देखिए ये उमरगर है, आप भी देखते हैं, हम बच्ची हैं, तभी इनके साथ रहते तो किसी को भी अच्छा ना लगता है।
हम्म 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 हाँ।
अपना चॉइस मुझे अच्छा लगता है वही काम करते हैं।
अच्छा आपके कंपेयर में देखा जाए तो ये बच्ची समान है, मतलब आप चौवन साल के हैं, ये पच्चीस साल के हैं, तो तमाम तो लोग आपको गरियाते होंगे, तमाम लोग बोलते होंगे कि अरे नहीं ये तो बुढ़ा पागल हो गया है कि और जो है चौवन साल का खुद है और पच्चीस साल की लड़की से शादी कर लिया है।
नहीं हमको कोई नहीं कहता है।
कोई नहीं बोलता आपको?
कोई नहीं बोलता है।
जो बोलेगा उसको हम लोग छोड़ेंगे।
अच्छा, मतलब जो बोलेगा उसको पटक पटक के मार दीजिएगा।
हाँ तो तो काहे पसंद हमको ये है, अच्छा तरीका से ये रखते हैं तो हमको दुनिया दुनिया हमको खाना देता है बताइए।
हम्म हम्म हम्म।
अभी हम भूखे मर रहे हैं तो कोई हमको खाना दिया है?
मतलब दुनिया में दु, दुनिया कुछ भी कहे, कुछ भी समाज कुछ भी कहे, उसका फर्क नहीं है।
हमसे फ़र्क नहीं पड़ा।
समाज घर परिवार तो आपको रोका होगा, मा, माता पिता वो तो रोके होंगे आपके इस प्यार का।
हाँ सब बोले कि इतना उमरगर लड़का से शादी मत करो, तो हम बोले कहीं भी तो कि हम अपना मर्ज़ी से कर रहे हैं ना, तो हम अपना सुख दुख अपने हम सोचेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप साथ किसी भी लड़की का शादी कर देता है माँ बाप, कपार नहीं देता है, एक चीज़ देता है वो शिक्षा देता है।
हम्म। हम्म।
शिक्षा जो होता है ना, कितना भी कुछ दे दीजिए, और जो वो लड़की का शिक्षा ना हो, वो समझिए वो लड़की का ज़िंदगी खराब है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और शिक्षा दिया है तो समझिए यही बहुत, तो वो तो शिक्षा भी नहीं दिए हमको, शिक्षा तो यही दिए हमको।
हम्म। अच्छा, शिक्षा आपको यही दिए तो आप सब कुछ इनको जो है मान ली।
ये तो हाँ, मेरे लिए सब कुछ यही है।
अच्छा एक बात बताइए आप आप हम्म, एक बात बताइए, आप इतनी सुंदर हैं और तमाम लड़कियों का जो है ये इच्छा होता है कि नहीं हमारा पति जो है महंगी महंगी गाड़ियों में हमें घुमाए और बाइक पर बैठा के घुमाए, रोज़ सी-, सिनेमा देखने ले जाए, रोज़ पार्क ले जाए और तमाम इस तरीके रोज़ आइसक्रीम भी खिलाए, गोलगप्पा भी खिलाए, पानीपुरी भी खिलाए, तमाम ये सब प्यार करे, बाबू सोना करे। ये क्या करेंगे बताइए? ये तो आपका छोटा सा एक घर है और इसमें अभी आपकी स्थिति, आर्थिक स्थिति देखने, घर प्लास्टर भी नहीं है तो आपका आर्थिक अ, स्थिति का अंदाज़ा लगाया जा सकता है इनके आर्थिक स्थिति का। तो, तो तमाम लड़कियां इस तरीके का, अ, शौक रखती हैं, आपको नहीं है शौक?
देखिए, अब तो हम प्यार कर चुके हैं, शादी भी कर लिए हैं, बच्चा भी हो गया है मेरा, दो लड़का है।
हम्म। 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 बच्चा भी हो गया आपका?
हाँ, आप बताइए कि अगर गलत करे तो अच्छा रहेगा?
हम्म। हम्म।
बताइए, आप ही बताइए, गलत करने से अच्छा है जो है उसी में संतुष्टि से रहना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आज सुख दुख का स, किसी का ज़्यादा होता है, किसी ये होता है कि काश इनका पास में अगर ज़्यादा पढ़े लिखे अगर नौकरी रहते तो कहीं घुमाने उमाने ले जाते हैं, ये सब होता है मन में।
हम्म। हम्म।
फिर सोचते हैं मेरे नसीब में ना है।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
अभी आटा चक्की में काम करते हैं।
अच्छा, आटा चक्की में काम करते हैं, तो काहे पढ़ाना वढ़ाना काहे छोड़ दिए?
हाँ। नहीं, शिक्षा से अथी समाप्त हो गया, नौकरी नहीं हुआ, बस
मेरे
अच्छा।
छोड़ दें।
एजुकेशन से रुचि ख़त्म हो गया।
आ, ए, रुचि खत्म हो गई, काहे? अरे आप एजुकेशन के जरिए ही इनको प्राप्त किए, आप इतनी अच्छी धर्म पत्नी पाए हैं और कह रहे हैं एजुकेशन ही छोड़ दिए।
नहीं, नौकरी नहीं हुआ, उसके बाद उससे रुचि हट गया।
अच्छा, रुचि हट गया, अब पूरी तरीके से छोड़ दिए हैं, अब आटा मिल में काम करते हैं और जो है इस तरीके से इनकी आर्थिक स्थिति है।
हट गया।
तो चलिए ठीक है, आपकी बात को समझें, आप 25 साल की हैं, आप 54 साल के हैं, आप इनके गुरु हैं, आप इनको पढ़ाते थे, आप दोनों में प्यार हुआ, आप दोनों लोग शादी कर लिए, घर बसा लिए, तमाम ये सारी चीज़ हुई, लेकिन इस पर समाज का क्या इफेक्ट जाएगा? समाज इसको तो जो पूरी तरीके से बाइकआउट करेगा और समाज कहेगा कि आपके चलते, आपके प्यार के चक्कर में तमाम लड़के बिगड़ेंगे, तमाम लड़कियां बिगड़ेंगी। इस तरीके से तो आपने एक रिश्ते को तार तार किया है, जो गुरु शिक्षा, शिक्षा देता है उसको तो आप लोगों ने तार तार कर दिया, समाज तो ये भी कहेगा।
हम यही कहते हैं कि अपने माँ बाप से, माँ बाप के सोचा मतलब माँ बाप जहाँ करे शादी वहीं करना चाहिए।
माँ बाप के दिल पे क्या बीत रही होगी? आप, आप तो इनको जो है शादी कर ली, आप अपने गुरु से शादी कर ली, तमाम जग हसाई हो रहा होगा।
तो वही ना बोले हैं, आज हम ऐसे किए हैं तब ना भोग रहे हैं। अगर माँ बाप के, अगर माँ बाप के कहने से शादी किए रहते तो भोगते थोड़ी हैं।
हम्म।
माँ बाप सपोर्ट करते, बहुत कुछ करते। अभी तो हम अपने नहीं, बारह साल तक ले मैं बहुत विपत काटी।
माँ बाप सपोर्ट नहीं करते हैं अब? हम्म।
इनको कहीं जाने नहीं देते थे, क्योंकि हम इसलिए ना जाने देते थे कि मैं इतनी सुंदर हूँ, गांव समाज का लोग हैं, अगल बगल के।
हम्म।
अगर मैं बहुत अभी है तो इंदिरा आवास मुझे पैसा मिला है तो ना हम रूम बनाए हैं, कुछ मेहनत किए, पढ़ाई वढ़ाई करके, सिलाई उलाई करके घर चलाई मैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके बाद में ये चिमनी में काम करते थे तो कुछ पैसा वैसा लाते थे, पहले तो डर लगता था कि कोई मेरा छेड़खानी ना कर दे।
अच्छा डरती थी छेड़ छेड़खानी ना हो जाए।
हाँ हाँ बस छेड़खानी से डरती हूँ, बस हो गया। ऐसे उतना डर ना लगता है क्योंकि तभी मैं औरत हूँ, मुझे डर लगता है।
नहीं, किस बात के लिए आप डरती हैं? पति है आपके, तो पति के रहते कौन छेड़ेगा आपको?
मेरे पति है, ये बात सही है, मगर रास्ता पर कोई सीटी मार दे चाहे कुछ भी कर दे।
हम्म। सीटी मार देते हैं आपको?
तो जाने रास्ता पर देखिए हम का जाते उते हैं तो बहुत रंग के बात बोलता रहता है। ए चल ले या देखी डाँड़ दिखा के चले छे, ऐसे करके बिहार में नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
ए यही ना वीडियो बनाती है, इसका कमर दिखता है, अभी कैसे कमर झाँप के चलती है, ऐसे करके बोलता रहता है, मगर हम ना कुछ बोलते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा प- आ, आपको ये पढ़ा रहे थे तो पढ़ाई करके जो है चाहती तो आप घर और बसाती आगे पढ़ाती मतलब शिक्षा के क्षेत्र में आप आगे बढ़ती तो शिक्षा के क्षेत्र में बढ़ रही हैं आगे पढ़ाई लिखाई कुछ?
देखिए हम हम चाहते तो हमको नौकरी मिल जाता, कैसे ही करके प्राइवेट भी जॉब हम कर लेते, सरकारी का तो उम्मीदें छोड़ दीजिए, सरकारी तो अभी होता नहीं है।
हम्म। नहीं काहे नहीं होता बहुत लोगों का हो रहा है।
मगर हम नहीं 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 अभी नहीं मिलता है सरकारी, भगवान मिलता है सरकार से, सरकारी में नौकरी ना मिलता है, नहीं मिलता है।
सरकारी नौकरी नहीं मिलता है? अच्छा।
और ऐसे में जात के ब्राह्मण हैं, पाँच सौ रुपया ये फीस, आज ये फीस तो वो फीस, बहुत ज़्यादा है।
हम्म। अरे ब्राह्मण में भी तो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन तो है ईडब्ल्यू एस कोटा तो है।
नहीं नहीं बहुत ज़्यादा हम लोग का बहुत ज़्यादा निःशुल्क लिया जाता है माथा।
हम्म।
समझिए कि अभी जो हम आ, मेरा जो क्रॉस लग गया तो हम गए तो हमको पैंतीस सौ रुपया मांग रहा था तो मेरे पास में पैसा नहीं था।
हम्म। अच्छा।
बीए में मेरा क्रॉस लग गया तो हम इंटर फाइनल कर चुके हैं।
अच्छा कहाँ तक पढ़ी हैं आप?
बीए में मेरा अटेंडेंस बनाए हुए थे, मगर वो सर बोले कि अटेंड ऐसे ही करके जो अटेंडेंस नहीं लगा है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर बाद में बोले कि जे हमको आप फिर से परीक्षा देना है तो बोला कि पैंतीस है और चार हज़ार रुपया लगेगा आपको।
हम्म। अच्छा अभी भी आप पढ़ने जाती हैं? थोड़ा सा और आगे।
हाँ तो मैं जानना चाहती हूँ, मेरे मेरे पास में पैसा नहीं है उतना, क्योंकि मैं बच्चे के पढ़ाऊँ कि खुद अपना भविष्य देखूँ।
हम्म, दो बच्चे हैं उनको भी पढ़ा रही हैं ना?
हाँ बस हो गया।
तो
और इनके लिए इनको तो हम बोलेंगे तो बोलेंगे तुम पढ़ती रहो, मगर मेरे पास में पैसा रहेगा तब ना, पैसे के अभाव से पढ़ते नहीं हैं।
हम्म। और अभी आप क्या करती हैं? क्या कुछ घर परिवार चलाने के लिए? चूंकि ये कह रहे हैं अभी आप काम करते हैं?
आटा चक्की में
आटा चक्की में काम करते हैं कितना कितना कमाई हो जाता है?
तीन चार हज़ार दे देता है।
बताइए तीन चार हजार इस महंगाई में कैसे गुजर बसर होगा? ये तो खुद अपना खर्चा नहीं चला सकते।
तो हम ये ये चिमनी में काम करते थे तो तीन महीना सीजन में सत्तर अस्सी हज़ार रुपया कमा लेते थे।
अच्छा एक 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 बात बताइए एक आप ठीक है आपकी पर्सनल रजामंदी है इसमें मैं कोई टीका टिप्पणी करने वाला होता नहीं हूँ और करूँगा भी नहीं ठीक है नंबर एक बात। जब मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी हमें हम तीसरे कोई आपत्ति करने वाले नहीं होते हैं लेकिन कम से कम अब ये दो तीन हज़ार रुपये कमाते हैं इसमें ये खुद का अपना खर्चा नहीं चला पाएंगे। एक तो आप इनसे शादी कर ली उसके बाद फिर आपके बच्चे हो गए अब दो बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे लिखाएंगे? आप लोग तो एक तरीके से अपनी पीढ़ी को एक तरीके से गिराने का काम की हैं आप।
नहीं तो हम घर पे रहते हैं तो मशीन उशीन चलाते उलाते हैं।
मशीन चलाती हैं वो सिलाई उलाई करती हैं।
हाँ सिलाई उलाई करते, कोई अगर आ जाए तो भाव बना उना देते हैं।
अच्छा भाव मतलब जो आईब्रो वगैरह।
हाँ उतना पैसा नहीं है जो कहीं जाकर हम ब्यूटी पार्लर खोलें, उसके लिए पैसा होना चाहिए।
हम्म और क्या क्या करती हैं आप?
हाँ और साथ में घर पे ही काम वाम करती हैं, उससे हो जाता है थोड़ा मोड़ा दिक्कत होता रहता है।
हम्म।
मायके वाला थोड़ा सा हेल्प कर देता तभी बहुत दिक्कत होता है।
अच्छा।
कभी कभार के रोटी चटनी खाते हैं, भात चटनी खा लेते हैं। हम लोग का मतलब बिहार में भात बोला जाता है इसे चावल और चटनी खा लेते हैं।
हम्म।
रात में कभी कभार के खैबो ना करते थे, पहले पानी पीकर सो जाते।
अब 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 तकलीफ लग रहा होगा कि जो है गलती में जो है लड़कपन था और जवानी थी जिसके कारण जो है हम आवेश में आ गए, लेकिन कम से कम इस तरीके का मैच्योरिटी यदि देखी होती तो आज तो ये दिन तो नहीं देखना पड़ता और बच्चों को एक अच्छी शिक्षा आप लोग दे पाती।
आप ये बोले हैं ना तो हमके इनका साथ है तो क्या बात है।
हम्म। अच्छा, इन मतलब अभी भी इस परिस्थिति में आपको लग रहा है कि इनका साथ है तो क्या बात है।
दे हाँ बस हो गया। बस हो गया हाँ तो क्या।
तो चलिए देखिए इस कदर इनका प्यार है और इस कदर इनसे ये प्रेम करती हैं।
इन और रील्स बनाते हैं, यूट्यूब पर बनाते हैं, सुजाता मिश्रा सीतामढ़ी है, यूट्यूब चैनल का नाम है।
हम्म। अच्छा, रील्स भी आप बनाती हैं।
जी, मेरा रील्स है और फिर बाद में फेसबुक देखते हैं कितना दीदी है, भैया है, सबको आप लोग फेमस कर दिए हैं।
हम्म। हम्म। ना हम लोग क्या फेमस करेंगे, लोग अपने टैलेंट पर फेमस होते हैं।
वैसे मैं बाय नहीं तो आप लोग भी फेमस कर नहीं और जितना देखने वाले दर्शक है वो अगर साथ दे दें तो हर जगह किनारा मेरा लग सकता है।
हम्म। हम्म।
बीच नाव में हम बैठे हुए हैं।
तो अभी आपको रास्ता दिख रहा है कि पति हमारे बूढ़े हो चुके हैं, अब तो ये कुछ कर नहीं पाएंगे और अभी आप तो कुछ कहीं जा नहीं सकती, नौकरी मिलना जो है आ, सूर्य को दिया दिखाने के बराबर है। अभी नौकरी तो सरकारी आपको मिलने से रहा और बच्चों को पढ़ाना है, लिखाना है, घर परिवार चलाना है, तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ आज आपको दिख रहा है कि सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो भी यूट्यूब, फेसबुक।
जी नहीं नहीं। जी जी जी। जी अठ दो हज़ार अठारह से बना रहे हैं। आशा ये लगा हुआ कि मेरा किरण मतलब सवेरा कब होगा, ये सोचकर बना रहे हैं, दो हज़ार अठारह से बना रहे हैं।
हम्म। तो चलिए ये परिवार है और ये प्रेमी जोड़ा है, ये चौवन साल के हैं और ये पच्चीस साल की हैं। ये दोनों लोग स- प्यार करते हैं और वो कहते हैं सर कि प्यार ना तो जात देखता है, ना उम्र देखता है, ना कुछ भी नहीं देखता है और वो यहाँ पर चरितार्थ कर रहा है और मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, और कोई तीसरा कुछ बोल भी नहीं सकता, कोई कुछ कह भी नहीं सकता। तो ये स्टोरी मैं आपको दिखा रहा था बिहार के सीतामढ़ी से। आप इन दोनों के बारे में क्या कहेंगे, इनके प्यार के बारे में आप क्या कहेंगे, जो प्यार से इन्हें भैया बुलाती हैं और ये प्यार से इनको बाबू बुलाते हैं, इसके बारे में आप लोग क्या कहेंगे, अपनी राय हमें ज़रूर लिखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो से जुड़ने के लिए, सादर आभार आप सभी का।